Hello everyone, welcome to my YouTube channel biology life. मैं हूं Sakshi Srivastava. Lecture series botany step by step में हमारा थर्ड टॉपिक था LEAF. उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसे सब्सक्राइब करें एंड साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें। LEAF में आज हम पढ़ेंगे parts of leaf and venation of lamina. चलिए शुरू करते हैं। Parts_of_leaf, LEAF को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। LEAF बेस, स्टिपल्स जिसे हम बोलते हैं मिडरिब, पीटीओल एंड Lamina. अब देखिए जो LEAF बेस होता है वो ये पार्ट होता है जहां से पत्ती स्टेम से जुड़ी रहती है, उस पार्ट को हम बोलते हैं LEAF बेस। सेकंड है हमारा मिडरिब, तो पत्ती को जो लाइन, अ, दो पार्ट में डिवाइड करती है उसे हम बोलते हैं मिडरिब। थर्ड है पीटीओल। पीटीओल क्या होता है? जिसके सहारे पत्ती तने से जुड़ी होती है वह पार्ट कहलाता है पीटीओल। एंड फोर्थ है Lamina, जो पत्ती का ग्रीन पार्ट होता है कहलाता है Lamina. चलिए अब फर्स्ट बात करते हैं LEAF बेस की। LEAF बेस क्या है? LEAF बेस पत्ती का वह पार्ट है जिसके द्वारा पत्ती तने से जुड़ी रहती है। देखिए जैसे ये हमारा स्टेम है, ये पत्ती है और ये पत्ती जिस पार्ट से जुड़ी रहती है इसे हम बोलते हैं LEAF बेस। तो ये पार्ट हमारा कहलाता है LEAF बेस। अब कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनमें ये LEAF बेस फूल जाता है और फूल कर, फूल कर मॉडिफाई हो जाते हैं और मॉडिफाई होकर ये क्या बनाते हैं, पिल्विनियस बनाते हैं। ये pulvinus touch me not plant में प्रेजेंट होते हैं। टच मी not plant कौन से होते हैं? वह, वह प्लांट जिनको छूने से या उनमें फूंक मारने से वह बंद हो जाते हैं और फिर कुछ टाइम बाद वह अपने आप खुल जाते हैं। LEAF बेस का एग्जाम्पल क्या है? मैंगो है, बनियान ट्री है, नीम है, ये LEAF बेस के एग्जाम्पल हैं। बट कुछ मोनोकोट प्लांट में भी LEAF बेस प्रेजेंट होता है। अब देखिए ये जो LEAF बेस है, ये LEAF बेस क्या होता है? कुछ प्लांट में ये LEAF बेस लंबा और चौड़ा होकर कुछ या पूरे भाग को घेरे रहता है। ये है, ये या तो लंबा हो जाता है कुछ या फिर इस तरह से ये पूरे भाग को घेरे रहता है। इसे हम कहते हैं सिथिंग LEAF बेस। ये है इसका डायग्राम। ये देखिए ये LEAF है और फिर यहाँ से ये जो इसका LEAF बेस है ये थोड़ा फूल गया है तो ये इस टाइम के कुछ भाग को घिरे रहता है, इसे हम कहते हैं सिथिंग LEAF बेस। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं स्टिपल्स या मिडरिब। तो मिडरिब क्या है? कई पत्तियों का जो LEAF बेस होता है, इन LEAF बेस से छोटी-छोटी आउटग्रोथ लगी होती हैं जिन्हें हम बोलते हैं मिडरिब। यह मिडरिब जो है वो पत्ती को दो पार्ट में डिवाइड कर देती है।
ये मिडरिब है और यहाँ से ये पत्ती एक इस पार्ट में और एक इस पार्ट में, दो पार्ट में डिवाइड हो गई है। इन्हीं मिडरिब से वीनस का डेवलपमेंट होता है। ये पत्ती है, यहाँ से ये जो पार्ट निकलते हैं इन्हें हम बोलते हैं वीनस, इनका डेवलपमेंट होता है। ये मिडरिब क्या करती हैं, ये मिडरिब एक्सिलरी बर्ड को प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं। कुछ पत्तियां ऐसी होती हैं जिनमें स्टिपल्स एब्सेंट होते हैं, तो जिन पत्तियों में स्टिपल्स या मिडरिब प्रेजेंट होता है उसे हम बोलते हैं स्टिपुलेट, और जिनमें एब्सेंट होता है उन्हें हम बोलते हैं एक्सिपुलेट। तो ये था हमारा मिडरिब। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं पीटीओल की। तो पीटीओल क्या होता है? पीटीओल पत्ती का वह पार्ट है जिसकी सहायता से यह तने से जुड़ी रहती हैं। मतलब जो पत्ती का डंठल होता है ना, वो कहलाता है पीटीओल। ये हमारा स्टेम है, ये पत्ती है। अब ये वाला जो पार्ट होता है, ये वाला पार्ट हमारा कहलाता है पीटीओल। अब कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनमें पीटीएल मॉडिफाई भी होते हैं और मॉडिफाई होकर क्या करते हैं, यह एक विशेष रूप ग्रहण कर लेते हैं और इसे हम कहते हैं विंज पीटीओल। ये है हमारा एक स्टेम, इस स्टेम से ये पीटीओल निकला और अगर जाके ये पीटीएम फूल गया, चौड़ा हो गया और फिर इससे पत्ती का विकास हुआ। तो ये जो फूला हुआ भाग होता है ये कहलाता है हमारा विंड पीटीओल। तो ये जो फूला हुआ भाग होता है इस भाग को हम कहते हैं विंज पीटीओल। अब देखिए ये जो पीटीओल है ये भी कुछ लीव्स में ये प्रेजेंट होता है और कुछ में ये एब्सेंट होता है। जैसे देखिए ये है, जिन प्लांट्स में ये पीटीओल प्रेजेंट होता है उन्हें हम बोलते हैं पीटीओलेट LEAF. जैसे ये है, इसमें ये प्रेजेंट है। एंड नेक्स्ट है पीटीओल जिनमें एब्सेंट होता है उन्हें हम बोलते हैं सिसाइल LEAF. देखिए ये स्टेम है और इससे ये डायरेक्ट LEAF निकल आई, इसमें पीटीओल एब्सेंट। तो ये था हमारा पीटीओल। चलिए अब नेक्स्ट हम बात करते हैं Lamina की, जिसे हम बोलते हैं पत्र फलक। तो Lamina क्या होता है, जो पत्ती का चौड़ा चपटा और हरा भाग होता है वह हमारा कहलाता है Lamina. ये देखिए ये हमारी पत्ती है, इस पत्ती का ये जो पूरा भाग होता है अंदर का, ये हमारा कहलाता है Lamina. पत्ती का यह जो पार्ट है वो फोटोसिंथेसिस और बाष्पोत्सर्जन में मुख्य भूमिका निभाते हैं। अब देखिए पत्ती की सतह कैसी होती है, तो कुछ पत्तियों में इसकी जो सतह है वो एक जैसी होती है और कुछ में इनकी सतह है की जो रचना है वो अलग-अलग होती है। मतलब पत्ती के दो साइड होते हैं, एक ये है सीधा साइड और एक उल्टा साइड होता है, ये दोनों तरफ की पत्ती है।
तो कुछ पत्तियाँ ऐसी होती हैं जिनके दोनों साइड की सतह बिल्कुल एक जैसी होती है, जिन्हें हम पहचान नहीं सकते। और कुछ पत्तियों में इसमें एक साइड अलग सतह होती है और दूसरी साइड अलग होती है, जिससे हम उसका एक सीधा साइड और उल्टा साइड पहचान सकते हैं। तो ये था हमारा Lamina. स्टडी करने के लिए जो Lamina का वर्णन है वह कई तरह से किया जाता है, जैसे उसका शेप कैसा है, किनारे कैसे हैं, आगे का भाग कैसा है, उसका कटाव कैसा है, Lamina का तल कैसा है, Lamina का जो सिरा विन्यास है वो कैसा है, इन सब चीज़ों पे इसकी स्टडी की जाती है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं Venation_of_lamina. तो Venation_of_lamina क्या है, मतलब Lamina का सिरा विन्यास। Lamina में सिराओं के विन्यास को ही हम विनेशन कहते हैं। ये दो तरीके से होता है। फर्स्ट है रेटिकुलेट, मतलब जालिकावृत सिरा विन्यास, एंड सेकंड है पैरेलल वेनेशन, जिसे हम बोलते हैं समानांतर वेनेशन। अब फर्स्ट हम बात करते हैं रेटिकुलेट वेनेशन। तो रेटिकुलेशन क्या है, Lamina के अंदर शिराएँ जाल के रूप में व्यवस्थित होती हैं। ये है हमारा LEAF का Lamina. इस Lamina के अंदर ये जो सिराएँ हैं जिन्हें हम बोलते हैं वेनस, मिडरिब से निकलती हैं, ये एक जाल के रूप में फैली रहती हैं, इसे हम बोलते हैं रेटिकुलेट वेनेशन। ये LEAF जो है वो डाइकोट प्लांट में प्रेजेंट होती हैं और ये भी दो तरीके की होती हैं, यूनिकॉस्टेट एंड सेकंड है मल्टीकॉस्टेट। यूनिकॉस्टेट कैसे होते हैं तो देखिए, वेनेशन में Lamina के मध्य में एक मजबूत मिडरिब पाई जाती है। ये है हमारा Lamina. इस Lamina के अंदर ये एक मजबूत मिडरिब पाई जाती है और फिर इससे वेनस निकलकर Lamina के किनारों तक जाती हैं। जैसे ये हमारा डायग्राम है, ये देखिए, ये एक मिडरिब निकली है और फिर इससे ये जो सिराएँ हैं वो निकलकर Lamina के किनारों तक जा रही हैं। तो ये होता है हमारा यूनिकॉस्टेट वेनेशन। इसका एग्जाम्पल है मैंगो है, गुआवा है, ये इसका एग्जाम्पल है। सेकंड हम देखते हैं मल्टीकॉस्टेट। तो मल्टीकॉस्टेट क्या होते हैं, इसमें मिडरिब कई समान शाखाओं में बंटकर फिर Lamina में पूरी तरह से फैल जाती है। ये देखिए, तो मिडरिब ये समान शाखाओं में बटी और शाखाओं में बंटकर ये पूरी Lamina में फैल गई। ये होता है हमारा मल्टीकॉस्टेट। अब मल्टीकॉस्टेट जो है वो भी दो तरीके के होते हैं। फर्स्ट है डाइवर्जेंट एंड सेकंड होता है हमारा कन्वर्जेंट। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं पैरेलल वेनेशन की। तो पैरेलल वेनेशन क्या होता है, समानांतर वेनेशन। इसमें सिराएँ एक दूसरे के समानांतर होती हैं, पैरेलल होती हैं। ये पत्तियाँ मोनोकोट प्लांट में प्रेजेंट होती हैं। ये भी दो तरीके की होती हैं, यूनिकॉस्टेट, मल्टीकॉस्टेट। इसमें यूनिकॉस्टेट कैसी होती हैं, इसमें ये Lamina है, Lamina में विनलेट्स हैं वो एक समांतर क्रम में फैली हुई हैं।
ये समांतर क्रम में फैली, समांतर क्रम में फैली रहती हैं, इसे हम बोलते हैं यूनिकॉस्टेड। इसका एग्जाम्पल है कैना, बनाना, ये इसके एग्जाम्पल है। अब सेकेंडली हम बात करते हैं मल्टीकॉस्टेड। तो ये क्या होते हैं, इसमें जो मेन वेनस होती हैं वो कई शाखाओं में बढ़ जाती हैं। जैसे ये है, इसमें से यहाँ से ये कई शाखाओं में निकली हैं, यहाँ से हम देखें तो ये इसमें से ऐसे कई शाखाओं से निकली हैं, तो इसमें जो विनेशन है वो कई शाखाओं में बढ़ जाती हैं। ये भी दो तरीके के होते हैं, डाइवर्जेंट एंड सेकंड है कन्वर्जेंट। तो ये था हमारा Venation_of_lamina. अब हम बात करते हैं वेन्स के फंक्शन क्या है।
फर्स्ट है हमारा कन्वेक्शन, मतलब संवहन। ये क्या करते हैं, वाटर और जो मिनरल्स हैं उनको Lamina की सभी कोशिकाओं तक पहुंचाते हैं। अब सेकंड है मैकेनिकल सपोर्ट, मतलब पत्तियों को यांत्रिक सहारा देते हैं। थर्ड है प्रोवाइड साइज, ये क्या करते हैं, पत्तियों को एक निश्चित आकार प्रदान करते हैं। तो ये थे इसके फंक्शंस। तो आज हमने पढ़ा पत-, पत्तियों के पार्ट्स के बारे में एंड Lamina के शिराविन्यास के बारे में। सो थैंक यू गाइस। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर करें।